नंगल दे विच्छ फैक्टरी चो कथे तौरते जहरीली गैस रिसंड दे मामली दे विच्छ एक नवा मोड आ गया है क्योंकि फैक्टरी परबंदका ने गैस रिसंड तो इनकार कार देता है नंगल दे सेंट सोल्जर्स डिवाइन पबलिक स्कूल दे नाल लग दी प्राइमो केमिकल दे अमडी नवनी चोपडा दे एन फैल नवा नंगल दे जनल मैनेजर विने गुपता ने किहा है क्योंना दी फैक्टरी चो किसे भी तरह दी जरीली गैस लीक नहीं होई उना तरक द लाके दे लोक किमे परबाबित होगे ते फैक्टरी दे विच कामकार दे मुलाजबानों कोई असर नी होया आखर गैस रिसी ता कित्थों रिसी की स्कूल दे विच कुछ जहा होया है के उत्थों गैस लीक होई है ये बड़ा सवाल है जांचती मांग कर दे दरसल कल दफडी माचगी स्कूल प्रिंसिपल वीपी कौशल ने तुरंत छुटी करके सारे विदयार्थियानों कारपे इस्तिता सूचना मिरन तो बाद मौके ते पहुंची पोलिस ने कबर आरते सां लेंड दी तकलीफ मेसूस का रहे विदयार्थियानों एम्बुलेंस सा रही सि सिवल हास्पिताल दे विच बाई विदयार्थियानों लेंदा गया और दे विच एक विदयार्थन नों PGI चंडिगडवी रैफर किता गया है। जेरे इलाज ने हाला के उनों दी हालत खत्रे तो बाहर है। तो अंदास दिनिया के एस स्कूल दे विच करीब 2400 बच्चे पड़ दे ने पर शासंते स्टाफ दी मदद नाल सारयानों स्कूल दे विचों बाहर कड़ दया गया जदों विदयार्थी ने जड़े हो बेहोश होन दगे नहीं तक कब राड़े नाले थी वड़ा हाथसा वी वापर सकता सी। तेसे इलाखे दे विच नैशनल फर्टिलाइजर लिम्टर यानके एनके एनफल अते पंजाब अल्कलीज एंड कैमिकल्स लिम्टर पीए सीयल नाम दियां दो वड़ियां फैक्टरिया ने त ते फैक्टरियां दे नेड़े ही सेंट सोल्जर्स स्कूल हैं जित्ते वड़ी गणतीच बच्चे पढ़तेने। डीसी ने मामले थी जांच दे लेई कमेटी बना दती हैं ते जांच तो बाद ही पता लगेगा कि आखिरकार गैस रिसी तां किमे रिसी क्योंकि गैस लीक का जड़ी दुनियां दे विच वापर देने थोड़े देन पहला लोदे आना दे ग्यास पूरा दे विच वापर हैं उसने की कहर मचाया सी ओ सब जान देने।